तो हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसी ट्रिक जो आपके घर को खुशबूदार बनाएगा और साथ ही साथ सारे मच्छर और मक्खियों को आपके घर से दूर भी रखेगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
यहाँ मैंने यूज़ किया है मॉस्किटो वेपराइज़र्स मशीन, जो कि खाली होने के बाद आपने बिल्कुल भी नहीं फेंकनी है। तो यहाँ मैं आपको इसका यूज़ बता रही हूँ। ये मेरे पास वेपराइज़र मशीन है जो कि बिल्कुल इसका लिक्विड ख़त्म हो चुका है। तो मैंने क्या किया है कि एक फ़ॉइल ले ली है। बहुत ही आसान ट्रिक है, आप हम सब इसे कोई भी यूज़ कर सकता है। और घर में जलाने वाला कपूर जो कि हम पूजा में यूज़ करते हैं, उसे मैंने क्रश कर लिया है, बिल्कुल पतला बारीक कर लिया है। आप किसी भी चीज़ से क्रश कर सकते हैं उसको, प्लास्टिक उसके बैग के अंदर ही। उसके बाद इसको मैंने फॉइल के ऊपर छिड़क लिया है। देखिए बारीक हो गया है, बिल्कुल पाउडर महीन बन गया है, पाउडर हो गया है। इसको छिड़कने के बाद मैंने इसे फॉइल पर रख लिया है और इस फॉइल को मैंने एकदम कटोरी जैसी शेप बनाकर यहाँ पर देखिए, यहाँ मैं फॉइल दिखा रही हूँ। ज़्यादा बड़ी फॉइल ना लेके छोटा सा पीस ही लेना है आपने और इसे यहाँ पर हमने वेपराइज़र मशीन पर रख देना है। बहुत ही आसानी से ऐसी जगह रखें जहाँ बच्चे से ना टच करें, क्योंकि ये उनकी आइज़ में या कहीं गिर भी सकता है, तो थोड़ा बच्चों के दूर पहुँच से दूर ही रखिएगा। तो यहाँ मैंने ये किचन में लगाया है, अपने डाइनिंग लिविंग हॉल में लगाया है, आप वॉशरूम में भी लगा सकते हैं। इसकी स्मेल और खुशबू बहुत।
ये ट्रिक मुझे इतना वैल्यूबल और इतना यूज़फुल लगा ना कि मैंने इसको आपके साथ शेयर किया। मैं ऐसे ही करती हूँ, इवनिंग के टाइम आपके घर महकता रहेगा। तो आप भी इसे ज़रूर करके देखिए, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.